यदि आप ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे YouTube channel Vee Science Gyan को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी हाल ही में रूस और यूक्रेन के बीच बहुत बड़ा युद्ध चल रहा है। इसके पीछे कारण क्या है, ठीक है ना? रूस क्यों यूक्रेन पर वॉर कर रहा है, क्यों अटैक कर रहा है, इसके पीछे कारण क्या है और कौन-कौन से देश यूक्रेन को या फिर रूस को हेल्प कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि विश्व में सबसे बड़ी महाशक्ति कौन है। तो विश्व में सबसे बड़ी महाशक्ति, ये छुपा छुपी नहीं है बात कि अमेरिका जो है, अमेरिका है, रूस है, ठीक है ना, जापान है, ये जो बड़े-बड़े शहर हैं, चीन है, ये सबसे बड़ी शक्ति हैं। ये किसी भी युद्ध के रिजल्ट को बदल सकते हैं और अमेरिका इसमें अहम रोल अदा करता है। विश्व में सबसे ज़्यादा हथियार, सबसे ज़्यादा घातक हथियार अमेरिका और रूस में ही बनाए जाते हैं। अब मेन बात हम आते हैं, अपनी बात करते हैं कि क्या रीज़न है कि रूस और ये जो यूक्रेन आपस में लड़ रहे हैं। तो उसका एक मैं सिंपल तरीके से आपको बताऊंगा कि एक संगठन है जिसे नाटो, अभी मैं आपको बता रहा था, वो एक थियोरेटिकल स्टडी है। अभी वन टू वन हम चर्चा करते हैं कि ये नाटो क्या है। तो जो रूस है, इसका एक देश है, इसके मतलब जैसे कि हमारे पड़ोसी देश हैं, ऐसे ही और भी रूस का एक जो देश है वो है यूक्रेन। तो यूक्रेन जो चाह रहा है कि वो नाटो में शामिल हो जाए। अभी नाटो क्या है, ये क्या है, ये लगभग 25 से लेके 30 बड़े-बड़े खतरनाक देशों का संगठन है, ठीक है ना। तो अभी अभी अमेरिका भी है उसमें। तो ये देश क्या करते हैं कि ये एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, ठीक है ना, जो सुरक्षा प्रदान करता है दूसरे देशों में। यदि आप नाटो में शामिल हैं तो कोई भी देश यदि आप पर अटैक करता है तो वो सारे देश मिलकर उस देश पर अटैक कर देंगे। अब ये सोचिए कि मान लीजिए जो 25 से लेकर 30 बड़े-बड़े देश हैं, बहुत खतरनाक देश हैं, वो एक साइड हो जाएं और रूस अकेला एक साइड हो जाए तो, तो फिर रूस हार जाएगा। तो रूस को इसी बात का डर है कि यदि मान लीजिए जो यूक्रेन है नाटो में शामिल हो गया तो फिर ये जो है कभी भी उनको मतलब खतरा बन सकता है, कभी भी रूस की संप्रभुता पर खतरा हो सकता है। इसलिए रूस चाहता है कि जो यूक्रेन है कभी भी नाटो का सदस्य नहीं बने। बहुत से स्टार्टिंग में ही जब लगभग उन्नीस सौ उनचास में ये संगठन बन गया था नाटो, तो अब यूस रूस इसका वो पार्ट नहीं है। अब बहुत सी शर्तें भी रखी गई हैं कि ये युद्ध रुक सकता है यदि जो है यूक्रेन रूस की बात मान जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत से देश भी यूक्रेन की हेल्प कर रहे हैं। रूस एक बहुत ही आ, मतलब हथियार के मामले में देखा जाए, वेपन्स के मामले में देखा जाए तो बहुत ही संपन्न देश है। उसके पास न्यूक्लियर वेपन्स भी हैं, ठीक है ना, परमाणु शक्ति भी है, लेकिन अभी वो इसका यूज़ नहीं करेगा। रूस नॉर्मली चाह रहा है कि युद्ध स्तर पर, ज़मीनी स्तर पर या एयरक्राफ्ट या फिर नॉर्मली ये इनका यूज़ करके वो जीत ले। रूस चाहे तो ये जो है गेम पूरा पंद्रह मिनट में ख़त्म कर सकता है या एक दिन में ही ख़त्म कर सकता है, लेकिन वो इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि इसमें आम जनता का बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा और ये लॉस हो जाने की वजह से जो वहाँ के मतलब लीडर हैं पुतिन, उनकी वैल्यू गिर जाएगी और लोग उनकी हेल्प नहीं करेंगे कि जो आम जनता का नहीं हो रहा है फिर वो मेरा कैसे होगा। इस वजह से इस जो युद्ध को बहुत आगे बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि रूस नहीं चाह रहा है कि जो यूक्रेन है नाटो का किसी भी तरीके से नाटो में शामिल हो। यदि वो यह हो गया तो कभी भी हो सकता है कि ये सारे देश मिलकर रूस पर आक्रमण कर दें। तो यही विवाद है इन दोनों के बीच में और इन्हीं की वजह से ये युद्ध हो रहा है और मुझे लगता है दो दिन में ये युद्ध ख़त्म भी हो जाएगा। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताना। Thank you.